नमस्कार दोस्तों, आज के अपने इस वीडियो की शुरुआत हरियाणा के कृषि मंत्री, बीजेपी की सरकार में कृषि मंत्री जेपी दलाल के एक बयान से करना चाहता हूं।
आप किसान की बात नहीं है, किसान को नाम आगे करके बहुत सारे लोग जो हैं, विदेशी ताकतें हैं, चीन है, पाकिस्तान है या देश के दुश्मन देश हैं, वो चाहते हैं कि डिस्टेबलाइज करें।
जेपी दलाल मनोहर लाल खट्टर की सरकार के अहम सदस्य हैं। जेपी दलाल क्या कह रहे हैं जरा गौर से सुनिएगा। ये वो लोग हैं जिन्हें किसानों ने वोट दिया, जिन्हें अपना रहनुमा माना, और अब जब किसान अपनी मांगों को लेकर सड़क पर हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, धरना दे रहे हैं, तो जेपी दलाल जैसे नेता जो मंत्री हैं बीजेपी की सरकार में, क्या कह रहे हैं किसानों के लिए, जरा सुनिए और उसके बाद फिर बात करेंगे कि किस दिव्य दृष्टि से ये नेता लोग किसानों में पाकिस्तान और चीन के एजेंट तलाश रहे हैं, किसानों में खालिस्तान के एजेंट तलाश रहे हैं।
मोदी जो है कोई थोपे हुए राजा नहीं है। मोदी को भी जनता को मैंडेट है, अभी भी जनता का समर्थन मिला उसको। बिहार में चुनाव हुए हैं, बंगाल में होने जा रहे हैं, उत्तर प्रदेश में है, मध्य प्रदेश में है, गुजरात में है। ये, ये कानून लगने के बाद में इतना जबरदस्त बहुमत।
ये कौन सी दिव्य दृष्टि है, ये कौन सी वजह है कि किसानों को भी विदेशी ताकतों के विदेशी हाथों में खेलने के आरोप किसानों पर लगा रहे हैं। जरा सुनिए जेपी दलाल साहब को। फिर से बता दूं, कृषि मंत्री हैं, फिर से बता दूं, मनोहर लाल खट्टर की सरकार में, मोदी की पार्टी की सरकार में, लेकिन क्या कह रहे हैं किसानों के बारे में, सुनिए।
आप किसान की बात नहीं है, किसान को नाम आगे करके बहुत सारे लोग जो हैं, विदेशी ताकतें हैं, चीन है, पाकिस्तान है या देश के दुश्मन देश हैं, वो चाहते हैं कि डिस्टेबलाइज करें। मोदी जो है कोई थोपे हुए राजा नहीं है। कुछ ताकतों को, विदेशी ताकतों को ये जो है देश का विकास अच्छा नहीं लगता। कुछ विदेशी ताकतों को मोदी के चेहरा पसंद नहीं है।
तो ये कृषि मंत्री महोदय, खट्टर सरकार के कृषि मंत्री, जिस सूबे के किसान एमएसपी को लेकर आंदोलन कर रहे हैं, जिस सूबे के किसान किसान कानूनों के खिलाफ धरने पर बैठे हैं, उन किसानों के लिए, उस प्रदर्शन के लिए, उन प्रदर्शनकारियों के लिए क्या कह रहे हैं, आपने सुना क्या कहा कि चीन और पाकिस्तान की ताकत, चीन और पाकिस्तान डिस्टेबलाइज करना चाह रहा है, विदेशी ताकतों का हाथ है। क्या उन किसानों में जिनके चेहरे मैं देखकर आया, जिनके चेहरे आप देख रहे हैं, जिनके चेहरे अभी मैं आगे वीडियो में दिखाने वाला हूं, उन तस्वीरों को देखकर उन किसानों को देखकर क्या आपको लगता है इन किसानों के पीछे चीन और पाकिस्तान की साजिश है? अब तक हर बात में पाकिस्तान की साजिश, आईएसआई की साजिश कहने वाले लोग अब किसानों के इस प्रदर्शन में, किसानों के इस विरोध में भी पाकिस्तान की साजिश बता रहे हैं, साथ में चीन भी जोड़ दिया। मतलब चीन अब हरियाणा और पंजाब के किसानों को उकसाकर और उन्हें प्रदर्शन के लिए तैयार कर रहा है। जरा सोचिए, कहां तक सोच सकते हैं? और इन किसानों को क्या देशद्रोही न कहा, लेकिन सीधा अगर आप कह रहे हैं कि विदेशी हाथों में खेल रहे हैं और चीन और पाकिस्तान जैसे दुश्मन देशों के हाथों में खेल रहे हैं, तो क्या मतलब है इसका समझ सकते हैं। साथ में जेपी दलाल साहब ने यह भी कहा कि दिल्ली को घेरकर पानी रास्ते बंद करना ठीक नहीं है। चलिए, ये एक स्टेटमेंट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगली लाइन कि ये लाहौर कराची नहीं है। क्या कहना चाह रहे हैं? लाहौर कराची नहीं है मतलब मतलब हरियाणा पंजाब के किसान क्या पाकिस्तान के नागरिक हैं? या हरियाणा और पंजाब के किसान या पश्चिमी उत्तर प्रदेश के किसान या कल को और दूसरे राज्यों के किसान यहां बैठ जाएंगे तो क्या वो पाकिस्तान परस्त हैं? क्या कहना चाह रहे हैं कृषि मंत्री? अब मैं चाहता हूं कि आप ऐसे कृषि मंत्री जहां भी मिलें, ऐसे नेता जहां भी मिलें, उनसे सवाल पूछिए। और साथ में ये, ये अकेले नहीं है, पूरी जमात। बीते छह सात दिनों में आपने देखा होगा कि किसानों के आंदोलन को बदनाम करने की कितनी कोशिशें हुई। किसानों की मांग जायज है, नाजायज है, क्या मानी जा सकती है, क्या नहीं मानी जा सकती है, सरकार उस स्तर पर बात कर रही है। ये जो किसान दिख रहे हैं आपको, किसी की उम्र सत्तर साल है, किसी की उम्र अस्सी साल है, ये छह दिन से tikriborder पे कुछ लोग, SinghuBorder पर कुछ लोग, कुछ लोग क्या सैकड़ों गाड़ियों में हजारों किसान ये वहां बैठे हैं। ये तस्वीरें मैंने अपने कैमरे से बनाई है, कल रिकॉर्ड की है, जो SinghuBorder पर बैठे किसानों की, की तस्वीरें हैं। और सबकी उम्र सत्तर पचहत्तर साल के चेहरे में दिखा रहा हूं। इनमें से कोई किसान आपको लगता है कि ये पाकिस्तान और चीन की साजिश या पाकिस्तान और चीन की मदद या पाकिस्तान और चीन की शह पर ऐसी ताकतों के भड़कावे और उकसावे में आकर यहां बैठे हैं? और इन किसानों के लिए आप इस तरह के बयान दे कैसे सकते हैं? और एक सुनियोजित साजिश घोषित करने की कोशिश कैसे कर सकते हैं? यह सरकार और किसान संगठन की बातचीत से क्या निकलता है इसका भी इंतजार होगा, लेकिन इस तरह के बयान देना, उसी में एक वीके सिंह भी है, जनरल वीके सिंह, उन्होंने भी कहा, उनका एक बयान दो दिन पहले का है जिसमें उन्होंने कहा तस्वीरों में कई लोग किसान नहीं दिखते। अब जनरल वीके सिंह किस चश्मे से देख रहे हैं, किस दूरबीन से देख रहे हैं, कौन सा ऐस, कौन सी ऐसी नजर है जिससे वो देख रहे हैं कि किसान कपड़े से नहीं लग रहे हैं या जो कपड़ों में दिख रहे हैं या अलग तरह की तस्वीरों में दिख रहे हैं, वो किसान नहीं है। आपको याद होगा कि मोदी जी ने भी एक भाषण दिया था और भाषण में कहा था कपड़ों से लोग पहचाने जा रहे हैं, जब एनआरसी और सीएए के खिलाफ प्रदर्शन हो रहा था। तो ये दिव्य दृष्टि इन नेताओं को है, कपड़ों से और तस्वीरों से पहचानते हैं। तो मैं कुछ किसानों की तस्वीरें आपको दिखाना चाहता हूं। सरकार से बातचीत होगी किसान संगठनों की, उसमें क्या निकलेगा नहीं निकलेगा। किसानों ने अपनी मांगें सामने रख दी है, वो कह रहे हैं हम पीछे नहीं लौटेंगे, हम वापस अपने कदम नहीं खींचेंगे अगर सरकार संसद बुलाकर अगर तीनों कानूनों को रद्द करने का फैसला सरकार नहीं करती। किसानों की मांग है कि सरकार संसद बुलाए और तीनों कानूनों को रद्द करे और इसके मुतालिक अपना मांग पत्र विस्तार से किसान संगठन भारत सरकार के मंत्रियों से उनकी बैठक होने वाली है, उसमें वो पेश करेंगे। उसमें क्या निकलेगा उस पर आप सबको पता होगा। लेकिन मैं कुछ कुछ किसानों की बात, उनकी तस्वीरें, उनके वीडियो, उनकी बातें आप तक सुनाना चाहता हूं, क्योंकि उनके बारे में इस तरह की भ्रांतियां और इस तरह की बातें की जा रही है जो न सिर्फ शर्मनाक है बल्कि बेहद अपमानजनक है। और मैं मैं अपील करूंगा प्रधानमंत्री मोदी से, Amit Shah से, जेपी नड्डा से कि अपने नेताओं के ऐसे बेलगाम बयान देने वाले नेताओं पर अंकुश लगाएं, उन्हें नसीहत दें कि आप किसानों के विरोध प्रदर्शन पर जो भी बयान कर सकते हैं, लेकिन उन्हें कम से कम देशद्रोही पाकिस्तान और चीन का एजेंट घोषित करने की कोशिश मत करिए और तस्वीरों से पहचानिए मत, नहीं पहचान सकते। जनरल वीके सिंह जाइए, आप तो गाजियाबाद से जीते हैं, आप जाइए जरा बॉर्डर पर, वहां जहां किसान बैठे हैं उनकी तस्वीरें देखिए, उनके चेहरे देखिए और पहचानिए। और ऊपर से यह बात कि अगर कहीं प्रदर्शन होता है, अगर कहीं आंदोलन होता है, बहुत तरह के संगठन आते हैं, बहुत तरह के लोग आते हैं, बहुत तरह के बाहर से समर्थन करने वाले लोग आते हैं, लेकिन उन तमाम लोगों की तस्वीरों में आपको क्या दिखा पता नहीं। ऐसे ही अन्ना आंदोलन हुआ था, बहुत सारे लोग अन्ना आंदोलन के समय भी जंतर मंतर और रामलीला मैदान में थे, तब तो तस्वीरों से आपको कोई पहचान में बात नहीं आ रही थी, क्योंकि वो लग रहा था कि वो तख्ता पलट की लड़ाई है जिसमें आप सब शामिल थे। लेकिन आज किसान अगर प्रदर्शन कर रहे हैं तो आपको तस्वीरों से उसमें कुछ संदिग्ध गतिविधि होती दिख रही है और हरियाणा के कृषि मंत्री को तो सीधे सीधे उसमें पाकिस्तान और चीन की ताकत और चीन की साजिश दिख रही है। अब आते हैं दोस्तों किसानों के कुछ वीडियो पर। कल मैंने उस इलाके में मैं था, बॉर्डर पर, दिल्ली बॉर्डर पर, SinghuBorder पर, बहुत सारे किसानों से मैंने बात की, आपने वीडियो देखे होंगे, इसके लिए आपके बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि लाखों लोगों ने मेरे वीडियो देखे हैं। और जिन लोगों ने बीच में, मैं किसानों के वीडियो दिखाने से पहले कहूं, जिन लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करेंगे, मुझे अच्छा लगेगा। फेसबुक पेज पर फॉलो करते हैं। कुछ लोग मेरे वीडियो को मेरी बिना जान, जानकारी के डाउनलोड करके अपने फेसबुक पेज पर डालते हैं, बचना चाहिए। आप शेयर करिए, लेकिन मेरे वीडियो को डाउनलोड करके अपने पेज पर डालने से बचिए, ये तरीका शायद ठीक नहीं है। आप शेयर जितना मर्जी कीजिए। खैर, अब आते हैं हम किसानों के वीडियो पर।
आप इससे अंदाजा लगाइए और इन तस्वीरों को देखकर आप सोचिए कि ये किसान हैं, क्या सोचकर आए हैं, क्या उनकी मांग है। और इन किसानों को देखकर, इनकी तस्वीरों को देखकर, इन्हें समझकर क्या कोई इन्हें विदेशी एजेंट कह सकता है या कह सकता है बहकावे में, भ्रम में है? इनके बयानों से, इनकी बातों से आप खुद तय करिए। पहला एक बयान देखिए, एक किसान को देखिए, इनकी उम्र देखिए और इनकी इच्छा शक्ति देखिए। देखिए इस वीडियो को। डबल डेकर जैसे बस होती है वैसे डबल लेयर है इसका, दो फ्लोर है इस ट्रैक्टर के ट्रॉली पर, और ये किसान नीचे भी हैं और ऊपर भी हैं, और ये सब खाने पीने का अंदर सामान है, गद्दा है, सोने का इंतजाम है।
टं- टंकी है,
हाँ जी हाँ जी।
क्या है?
पानी वाले
टंकी।
टंकी है, पानी है, पानी वाले टंकी है।
पानी वाले टंची। हाँ हाँ।
तो क्या नाम है?
जोगिंदर सिंह,
मैं नाम जोगिंदर सिंह
जोगिंदर सिंह। आपका नाम?
अजैब सिंह,
अजायब सिंह। ये जोगिंदर सिंह जी हैं, ये अजायब सिंह जी हैं। तो कहाँ से आए आप?
और खालड़े से,
अंमृतसर जिला, तरन ताਰਨ।
एक मिनट ये लगा लेता हूँ। आप लोग को कोरोना का डर बिल्कुल नहीं है?
नहीं नहीं, कोई डर नहीं, कोई कोरोना नहीं हैगी, नहीं हैगी।
कोरोना नहीं है? तो आप कहाँ से आए हैं?
खालड़े से।
नहीं, डिस्ट्रिक्ट
खालड़ा, ਭਿੱਖੀਵਿੰਡ ਖਾਲੜਾ, ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ।
तरन तारन से आए, ठीक है। तो ये तो अगर इस तरह से कितने दिन से, छः दिन से बैठे हैं ऐसे, अगर मान लीजिए ये लंबा चल गया, महीने दो महीने, सरकार ने कहा कि अभी हम टाइम लगेगा तो,
आओ जानदा ऊपर वाला, ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ।
तो आप बैठे रहेंगे यहाँ?
हाँ हाँ।
तो फिर की करना?
ਜਿੰਨ ਚਿਰ ਵਾਪਸ ਨਾ ਲਏਗਾ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪਾਸ ਕੀਤੇ ਬਿੱਲ, ਉਤਨਾ ਚਿਰ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾਏਂਗੇ,
मतलब जब तक वापस नहीं करेगा तब तक नहीं जाएंगे।
ਉਨਾ ਚਿਰ ਇੱਥੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਹਾਂਜੀ,
अब ये पंजाबी में बोल रहे हैं, बहुत समझ तो नहीं रहा हूँ, अंदाज़ा लगा रहा हूँ, जिसमें ये कह रहे हैं कि जब तक वापस नहीं होगा तब तक यहीं रहेंगे। तो ये सब खाना पीना राशन सबका इंतजाम है?
ਸਭ ਕੁਛ ਜੀ ਲੈ ਕੇ ਹਾਂ।
दिल्ली कर रही है, दिल्ली कर रही, दिल्ली खाने पीने का इंतजाम
हाँ,
ਖਾਣੇ ਕਾ ਖਾਣੇ ਕਾ ਦਿੱਲੀ ਕਾ ਵਾਲੇ ਕਰਨ ਦੇ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਸਮਾਨ ਵਿੱਚ ਹੀ ਅਜੇ ਪਿਆ, ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਕਾ, ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਛੇ ਮਹੀਨੇ ਲੱਗ ਜਾਣ।
अच्छा, हाँ हाँ।
ਹਾਂ, ਹੁਣ ਚਿਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਾਏਂਗੇ।
जो दिल्ली वाले साहूकार है उन्हें खाओ खाओ।
तो कहीं, अ, बंगला साहब गुरुद्वारा से भी आ रहा है और जगह जगह से सबका इंतजाम।
ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਨਹੀਂ ਗਏ।
हम्म,
बंगला साहब, ए, ए, बंगला साहब के आए आ, अपनी जनता बंगला साहब ऐसे बने।
लंगर चल रहा है उधर। हाँ हाँ, लंगर चल रहा है, अभी मैं देख के आया।
ठीक है, ठीक है।
हाँ चलिए, तो ये सब किसान हैं, ये सब यहाँ लेटे हुए हैं, बैठे हुए हैं। आपने इन किसानों की उम्र देखी और किस कदर आकर बैठे हैं, किस तरह से इंतजाम के साथ डटे हैं। और 70-80 साल के ऐसे बुजुर्ग कह रहे हैं कि हम 2 महीने चाहे 6 महीने लग जाए, हम हटेंगे नहीं। इनकी मांग क्या है आप सब जानते हैं, इस पर बहुत बात हो चुकी है।
भारत सरकार के किसान कानून में जो प्रावधान है, जिसमें एमएससी, एमएसपी को लेकर कोई लिखित गारंटी नहीं है, जिसमें कहा जा रहा है कि उस कानून के बाद मंडी व्यवस्था पर चोट पहुंचेगी, corporate private player contract farming के जरिए अपनी पैठ बनाएंगे। और पंजाब हरियाणा के किसानों को डर है सबसे ज्यादा, क्योंकि पंजाब हरियाणा दो ऐसा सूबा है जहां के किसानों की 80 से 85 फीसदी या करीब करीब 90 फीसदी फसल पंजाब के किसानों की एमएसपी पर बिकती है, क्योंकि देश में फसल भी सबसे ज्यादा यहां होता है और मंडी व्यवस्था सबसे चुस्त दुरुस्त भी यहां है। तो ये आपने सुना। अब कुछ और किसानों के आप बयान सुनिए, मैंने पिछले वीडियो में भी आपको दिखाया था। और किसान कह रहे हैं कि भाई प्रधानमंत्री मोदी कहते हैं कि हम किसानों के भले के लिए ये कानून ला रहे हैं। किसान कहता है मत करो मेरा भला, और जब मैं कह रहा हूं कि मत करो मेरा भला तो जबरदस्ती आप भला करने में क्यों लगे हो? ये किसान और क्या कह रहा है वो भी सुनिए।
अगर उनकी नीयत साफ हो, जो किसान कह रहा है हमें नहीं चाहिए, अब जबरदस्ती क्यों दे रहे हैं? कोई ना कोई तो गलत है, कहीं ना कहीं तो गलती है, कहीं ना कहीं तो कोई लालच है। जो अगर हम कह रहे हैं कि हम तो नहीं लेते भाई, हमें नहीं चाहिए, हम तो जितनी आमदन हमारी चल रही जैसी चल रही ठीक चल रही है, वो कहते नहीं देंगे, ये क्या मतलब हुआ? इसका मतलब उनकी नीयत में कहीं ना कहीं तो खोट है। हाँ जी, अगर उनको ये साफ नीयत है, वो कहते हैं हम इनका भला चाहते हैं, तो जब किसान नहीं भला चाहते तो उनको रहने दें, ठीक है, अभी हम कुछ भी नहीं करते, कानून खत्म करते हैं हम, हम तुम्हारा भला नहीं करते। तो जब किसान कहते हैं हमें भला नहीं चाहिए, तो क्यों तो जबरदस्ती कर रहे हैं?
प्रधानमंत्री मोदी समेत, गृह मंत्री Amit Shah समेत, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा समेत बीजेपी के दर्जनों केंद्रीय मंत्री और दर्जनों प्रवक्ता लगातार कई दिनों से कह रहे हैं किसानों, किसानों को भड़काया जा रहा है, अफवाह फैलाकर उन्हें भ्रम में रखा जा रहा है, उन्हें उकसाया जा रहा है और इसलिए वो आंदोलन में हैं। दरअसल किसान का ये कानून उनके भले के लिए, उनके हित में है, लेकिन वो उकसावे के तहत इस तरह से किसान नाराज है। तो जरा कुछ और किसानों की बात सुनिए, और इनसे मैंने बात की है कल। एक बुजुर्ग जो अभी इस वीडियो में आपको दिख रहे हैं, उनकी उम्र लगभग 80 साल है। सुनिए क्या कह रहे हैं। क्या ये लोग किसी के भड़काने और उकसावे पर यूं बैठे हैं, धरना कर रहे हैं? सुनिए। क्या शुभ नाम हो आपका?
मेरा नाम सेवा सिंह है।
तो ये, अ, आप लोग कब तक बैठने की तैयारी करके आए हो?
जितना तक ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਤਿੰਨੇ ਪੰਜੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੇ ਤੇ ਓਨਾ ਚਿਰ ਬੈਠेंगे।
अगर तीन महीने चार महीने सरकार कह देगी कि हम नहीं वापस
ਭਾਵੇਂ ਭਾਵੇਂ एक साल को बैठना पड़ेगा बैठना पड़ेंगे।
एक साल निकले, दो साल निकले, तीन साल निकले, हम लोग बैठेंगे। एक साल निकले, दो साल निकले, तीन साल निकले, इधर निकलेंगे। जब तक हमारा ये पूरा ऐसा वापस नहीं किया जा, कैंसिल ही किया जा, उतनी देर बैठेंगे हम लोग।
क्या नाम है आपका?
बलविंदर सिंह।
आप कहाँ के रहने वाले हो?
मैं अमृतसर अमृतसर के डिस्ट्रिक्ट अमृतसर का हूँ।
अच्छा ये बताइए, आप, आप नाम फिर से बताइए, कहाँ से?
सेवा सिंह मेरा नाम जी, अ- अमृतसर से।
अमृतसर से। तो शिवा सिंह जी, ये जो सरकार के मंत्री कह रहे हैं कि बहुत सारे लोग इसमें किसान नहीं हैं, वी के सिंह का नाम सुना होगा आपने, मंत्री हैं, उन्होंने कहा किसान नहीं लगते, उनको भड़काया जा रहा है, वो सब किसानों के बीच पहुंच गए।
वो ऐसा गलत बात बोल रहे हैं पूरा लोग।
वो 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 जो जो बात बोल रहे हैं, जो बात बोल रहे बता रहे हैं, गलत बता रहे हैं। हम सब किसान हैं, किसान के बेटे हैं।
हाँ, आप कुछ कह रहे थे।
हाँ, यही बात है भी जरा किसानों को बोलते हैं ना भड़क- भड़काया जा रहा है, कोई किसानों को हमको कोई भड़काता नहीं है। सब अपने अपनी प्रॉब्लम है उसको तो आन के हमारे साथ बैठा है, और कोई बात नहीं है। बाकी वो साडे जो आगू आ साहबा ने, बाकी वो बात जेड़ी जो करते हैं ना उसके साथ ही चलते हैं। हाँ हाँ जी।
तो आप लोग मतलब अगर सरकार नहीं मानेगी कि हम नहीं वापस लेंगे तो ऐसे कब तक बैठे रहेंगे?
जितना देर वापस नहीं करेंगे उतना चिर बैठेंगे, कितना भी टाइम लग जाए। जे वो बिल वापस करनगे ते उतना चिर बैठेंगे, जे वापस करनगे तो जाएंगे, नहीं तो नहीं जाएंगे, इत्थे बैठेंगे।
छः छः महीने का राशन लेके यहाँ पर आए हैं हम। वो उसका
क्या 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 फिर से बोलिए।
छः महीने का राशन लेके हैं अपने हमारे पास से जो राशन है खाने के लिए,
जो खाने के लिए है ना, वो खाने के लिए राशन है, जो मटेरियल है खाने के लिए, वो हमारे पास हम ट्राली लोड करके लेकर आए हैं। अगर तो अभी कमती पड़ेगा ना तो हमारा लोग पंजाब से पीछे से अपने आप दे के जाएगा। वो हम दिल्ली से नहीं मांगेगा, पंजाब से हमारा खाने के लिए पूरा इंतजाम है, वो पीछे आएगा। अभी छः छः महीने का हमारे पास मटेरियल बिजी है, इधर पड़ा है,
ये देखिए, ये बता रहे हैं कि छह महीने का राशन का इंतजाम है। कि
लेकर आए हैं हम साथ में। कोई चाय वाय
जवाब देता हूँ।
चाय वाय का पूरा सामान हमारे सिस्टम हमारे पास है। अभी आप जाके चेक भी करो, जो खाना खा सकते हैं अभी खाओ जाके। पुलिस वाला भी खावे, कोई भी सरकारी मुलाजिम आए खा सकता है, कोई नो प्रॉब्लम, कोई ऐसा बात नहीं है।
आपकी
अगर कमती पड़ेगा तो हमारे पीछे ट्रक भर भर के आएंगे पंजाब से, पंजाब से यूपी से भी आएंगे, हरियाणा से भी आएंगे, पूरा स्टेट से आएगा, ऐसा कोई बात नहीं है।
जो सारा भारत है हमारी सपोर्ट में आ रहा है, किसानों की रिपोर्ट में सा, सारा भारत आ रहा है।
हम किसी को बुला नहीं रहे, दूसरा लोग भी गरीब आदमी भी किसान के साथ, अभी किसान खराब होएगा, खलास होएगा तो पूरा लोग खलास हो जाएगा।
आपका आपकी उम्र क्या है?
मेरी सत्तर साल है।
तो क्या कह रहे हैं किसान कि जब तक सरकार हमारी मांग नहीं मानेगी तब तक हम बैठे रहेंगे, चाहे चार महीने बैठने पड़े, चाहे छः महीने बैठने पड़े। और सबसे दिलचस्प बात यह है, मैं देख कर आया हूं कल SinghuBorder पर, tikriborder भी जाऊंगा और भी जगह, यूपी बॉर्डर भी मैं देख चुका हूं कि लगातार किसानों की मदद के लिए लोग पहुंच रहे हैं, खाना पानी लेकर, राशन लेकर, सब्जियां लेकर, ट्रक के ट्रक वहां सामान लेकर पहुंचा रहे हैं।
हालांकि किसान अपना राशन पानी खुद लेकर आए हैं। जो ट्रैक्टर में सवार किसान, सैकड़ों जत्था किसानों का बॉर्डर पर है, सैकड़ों ट्रैक्टर के साथ, दरअसल हजारों का जत्था, हर ट्रैक्टर पर किसानों के खाने पीने का राशन लदा है। इसके अलावा दिल्ली से और आसपास के इलाकों से लगातार राशन पानी वहां पहुंचाने के इंतजाम में लोग जुटे हैं सेवा भाव से, और वो कह रहे हैं कि हम हर हाल में किसानों की मदद करेंगे। लेकिन ये फैलाया जा रहा है कि इन्हें विदेशी फंडिंग हो रही है, विदेश से पैसा आ रहा है, इन्हें खालिस्तान समर्थक लोग इनको उकसा रहे हैं। लेकिन जो जाकर देखेगा उसे पता चलेगा कि दरअसल कैसे लोग मदद कर रहे हैं। ये किसान भी इस तरह, बहुत सारे किसान हैं जो सक्षम हैं, जो अपना राशन पानी लेकर आए और बाहर से गुरुद्वारा का लंगर चल रहा है, और ऐसी, ऐसे सामाजिक संगठन, ऐसे बहुत सारे सिख संगठन लगातार वहां पर किसानों के खाने पीने का इंतजाम कर रहे हैं। अब एक और बयान सुनिए किसान का, और मैं जानबूझकर 70-80 साल के बुजुर्गों के बयान सुना रहा हूं। ये बुजुर्ग इस मौसम में, ठंड के मौसम में, ट्रैक्टर की ट्रॉली के पीछे एक तिरपाल से घर जैसा बनाकर उसमें सैकड़ों बुजुर्ग ऐसे वहां डटे और बैठे हैं, और वो बुजुर्ग भी कह रहे हैं हम हिलेंगे नहीं जब तक हमारी मांगें मानी नहीं जाएगी। उनकी मांग है और उस मांग में कितना वाजिब है, कितनी आशंका है, इस पर कई वीडियो में मैं बात कर चुका, फिर विस्तार से करूंगा। फिलहाल मैं किसानों की बात उनकी जुबान से आप तक पहुंचाना चाहता हूं। एक और वीडियो देखिए। आपकी उम्र क्या है? एज?
80 ਸਾਲ।
अस्सी साल। अस्सी साल के हैं ये, और अस्सी साल के हैं और यहाँ इस ट्रॉली में बैठे हैं। कितना दिन हुआ आपको आए हुए?
6 ਦਿਨ।
छह दिन हो गया, छह दिन से बैठे हैं। तो अगर ये बताइए पहले, अंकल, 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 अंकल कहूंगा मैं आपको, अंकल चाचा जी, आप ये बताइए कि अगर ये सरकार एक महीने दो महीने तक कहेगी कि हम कमेटी बनाएंगे, उस पर बात करेंगे, विचार करेंगे, अभी फैसला नहीं करेंगे, तो आप यहाँ महीने दो महीने ऐसे बैठे रहेंगे?
ਉਹ ਮਹੀਨੇ ਅਸੀਂ ਲੈਣ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਬੈਠੇ ਰਹਾਂਗੇ।
प्रोग्राम बना के बैठने के लिए आए हो, जाने के लिए नहीं।
ਅਸੀਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਵਾ, ਇੱਕ ਚਲੀ ਜੂਗੀ, ਦੂਜੀ ਆ ਜੂਗੀ, ਦੂਜੀ ਚਲੀ ਜੂਗੀ, ਤੀਜੀ ਆ ਜੂਗੀ। ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਮਰਜ਼ੀ ਭਾਵੇਂ 10 ਵਰੇ ਦੱਬੀ ਜਾਵੇ।
क्या बोले अंकल?
ये ऐसा बोले हैं, पाँच दस साल निकल जाए, हम लोग ऐसे बैठेंगे, हम दस लोग जाएंगे, दस लोग पहले हम इधर आएंगे।
जितना चर्च हमारे कानून वापस नहीं ले लेते जहाँ पर नहीं जाएंगे हम।
नहीं हो जाएगा उतनी जाएगा नहीं इधर से। दिल्ली को पूरा कूच करके रखेगा, कोई आदमी छोड़ेगा नहीं ऐसा।
ਇਹ ਲੈਣ ਬੱਝੀ ਐ ਚੱਕਰ, ਅਸੀਂ ਤੁਰੇ ਜਾਂਗੇ, ਮਗਰੋਂ ਤੁਰੇ ਆਉਣਗੇ। ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਮਗਰੋਂ ਤੁਰੇ ਆਉਣਗੇ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਦਿਨ ਰਹਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਰਹਾਂਗੇ, ਬਾਦਾਂ ਹੋਰ ਪਾਰਟੀਆਂ ਫੇਰ ਆ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਉਹ ਫੇਰ ਚਲੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਦੂਜੀਆਂ ਫੇਰ ਆ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਇਹ ਕੰਮ ਚੱਲੇਗਾ ਸਾਡਾ।
तो दोस्तों, पंजाब और हरियाणा के किसान टिकरी और SinghuBorder पर बैठे हैं। पश्चिमी उत्तर प्रदेश और उत्तर प्रदेश के कुछ इलाकों से किसान आकर दिल्ली गाजियाबाद बॉर्डर पर बैठे हैं। आज खबर आ रही है कि महाराष्ट्र और दूसरे राज्यों से भी कुछ किसान दिल्ली पहुंचने वाले हैं। किसान संगठनों ने कल मीटिंग करके अपनी मांगें रख दी है। किसान संगठन आठ दस पन्नों का अपना विस्तार से अपनी बात आज सरकार के साथ मीटिंग में रखेंगे और उनका साफ कहना है कि सरकार संसद सत्र बुलाए और इन कानूनों को रद्द करे, अन्यथा हम अपनी मांग, अपना अनशन, अपना आंदोलन, अपना धरना वापस नहीं लेंगे। अब गेंद सरकार के पाले में है कि सरकार क्या किसानों को समझा पाती है। सरकार अगर कहती है ये कानून किसानों के हित में है, उनके सौ सवाल सौ आशंकाएं हैं, जो जिन आशंकाओं की फेहरिस्त आज सरकार के सामने किसान, किसान संगठन देंगे, अब सरकार उन्हें समझा पाती है, समझाए, वरना देखना होगा कि उसके बाद किसान संगठनों का रवैया क्या होता है। लेकिन ये स्थिति जरूर बन रही है कि अब सिर्फ इसे ये कहकर खारिज करना कि सिर्फ पंजाब के किसान हैं या हरियाणा के कुछ इलाकों के किसान हैं, शायद किसान संगठनों का जो दावा है उसके मुताबिक अगले दो तीन दिन में देश के कुछ और राज्यों के किसान भी इसमें हिस्सेदारी निभाने आंदोलन में आ सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो को यहीं खत्म करता हूं दोस्तों। Kisan Andolan, उनके आक्रोश, उनकी मांग, सरकार से उनसे बातचीत, इन सब से जुड़ी खबरें मैं जहां भी जाऊंगा, जहां भी जाकर किसानों की बात, किसानों की मांग, किसानों के की तस्वीरों के जरिए आपको दिखा पाऊंगा, दिखाता रहूंगा। फिलहाल नमस्कार।